Hello everyone, welcome to competitive G K channel. आज हम इस वीडियो में कंप्यूटर के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न देखने जा रहे हैं जो कि आपके आने वाले एग्ज़ाम में काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला सवाल है कि which of the following is not an operating system. तो ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। तो विंडोज़, लिनक्स, ओरेकल और डोस। तो आपके पास ये चार ऑप्शन हैं, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। तो आशा करता हूँ कि आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। तो अब इसका राइट आंसर देखते हैं। इसका राइट आंसर है ओरेकल। और ओरेकल क्या है? वो है एक रिलेशनल डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि ओरेकल क्या होता है तो वो एक डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का एग्जाम्पल है, आप ऐसा बोल सकते हैं। तो आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the maximum length of the file name in DOS. तो जो डॉस ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसमें फाइल नेम मैक्सिमम कितने वर्ड्स का हो सकता है, यानी कि मैक्सिमम लेंथ क्या हो सकती है फाइल नेम की डॉस में। आशा करता हूँ कि आपने इसका भी अटैम्प्ट कर लिया होगा। जब भी मैं आपको थोड़ा टाइम देता हूँ बीच में तो आप खुद से भी क्वेश्चन को अटैम्प्ट करने की कोशिश करें। अगर आपका सही होता है तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, और अगर आपका गलत होता है तो आपको कुछ सीख नया सीखने को मिलेगा। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर है एट। तो maximum length of a file name is eight characters in DOS operating system. और जो कॉमनली नॉन फाइल नेम है वो है एट पॉइंट थ्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो हम कंप्यूटर में नोटपैड यूज़ करते हैं उसकी एक्सटेंशन क्या होती है। तो यानी कि which of the following is the extension of notepad. तो उसकी एक्सटेंशन क्या डॉट टी एक्स टी होती है, डॉट एक्स एल एस होती है, डॉट पी पी टी होती है, डॉट बी एम पी होती है। तो अब इसके आंसर की तरफ चलते हैं। तो इसका आंसर है डॉट टी एक्स टी। तो जब भी हम नोटपैड में कोई फ़ाइल बनाते हैं तो वो जो फाइल तैयार होके निकलती है उसकी एक्सटेंशन जो निकलती है वो dot T X T. Extension का मतलब है जैसे कि हम कोई फ़ाइल बना रहे हैं, जैसे अगर हम एम एस वर्ड में अगर कोई फ़ाइल बनाते हैं तो लास्ट में जो आपका एक्सटेंशन लगती है डॉट के बाद dot D O C X जो आपकी वो एम एस वर्ड में लगती है। लेकिन यहाँ पे मैंने नोटपैड का पूछा था तो नोटपैड में कौन सी लगती है, डॉट टी एक्स टी। तो ये आपको याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बायोस इज़ यूज्ड। तो पहले तो बायोस की हमें फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। तो बायोस की फुल फॉर्म है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। तो बायोस किसके लिए यूज़ होता है ये पूछा जा रहा है यहाँ पे।
तो क्या ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा यूज़ होता है, कंपाइलर के द्वारा यूज़ होता है, इंटरप्रेटर के द्वारा यूज़ होता है या एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के द्वारा यूज़ होता है? तो अब इसके आंसर की तरफ चलते हैं। तो इसका आंसर है बाय ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो है बायोस का यूज़ करता है, जिसमें कि बायोस की फुल फॉर्म है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। और इसमें आगे आप ये भी पढ़ सकते हैं, जैसे इसमें लिखा है it is use to configure and identify the hardware in system such as hard copy, floppy drive, optical drive और सीपीयू एंड मेमोरी। तो आप ये भी नोट करते चलिएगा जो आपको नीचे दिखाई दे रहा है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा bankers algorithm is used for. तो जो बैंकर्स, बैंकर्स एल्गोरिदम होती है वो किसके लिए यूज़ की जाती है? पहला ऑप्शन है आपके पास to prevent deadlock, to deadlock की डेडलॉक को प्रिवेंट करने के लिए यूज़ होती है, या डेडलॉक रिकवरी करने के लिए होती है, या टू सॉल्व द डेडलॉक, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर जो है वो है टू प्रिवेंट डेडलॉक। तो डेडलॉक क्या होता है कि अगर जैसे, जैसे कि अगर दो, अगर सामने से कोई दो डाटा आ रहे हैं तो अगर वो बीच में जैसे टकरा जाएंगे तो एक लॉक पैदा हो जाएगा, डाटा ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगा। तो बैंकर्स एल्गोरिदम जो है इसी डेडलॉक को रोकने के लिए एक एल्गोरिदम है जिससे कि कभी भी डाटा डेडलॉक नहीं होता। मतलब एक दूसरे से जैसे अगर गाड़ी, अगर दो गाड़ियों का एग्जांपल लेते हैं, अगर दो गाड़ी टकरा जाती है तो वो डेडलॉक हो गई, अगर वो एक दूसरे के आमने सामने चल रही हैं तो इससे क्या होगा कि गाड़ियाँ एक दूसरे मतलब आरे परे नहीं जा पाएंगी गाड़ियाँ, कोई गाड़ी सामने नहीं जा पाएगी, कोई पीछे नहीं जा पाएगी, तो वो डेडलॉक होता है। तो उसी डेडलॉक को प्रिवेंट करने के लिए बैंकर्स एल्गोरिदम हम यूज़ करते हैं कंप्यूटर में। और ये बैंकर्स एल्गोरिदम आपको बैंक नाम से पता चल रहा होगा कि बैंकिंग सिस्टम में ज़्यादातर यूज़ की जाती है, ताकि जो ट्रांजेक्शन वगैरह होती हैं वो कहीं पे डेडलॉक मतलब ट्रांजेक्शन वगैरह कहीं पे रुक ना जाए या कैंसिल ना हो जाए, तो उसके लिए यूज़ की जाती है मेनली। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the Linux operating system. तो लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम की इनमें से एक, एक करेक्टरिस्टिक पूछ रहा है कि लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम क्या प्राइवेट ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, या इनमें से कोई नहीं होता है। तो इसके आंसर की तरफ चलते हैं। तो विन लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम हमारा होता है open source operating system. Very important question, ये आपको पता होना चाहिए। तो लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम जो है हमारा ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। और इसमें जैसे कि आप आगे लिखा भी गया है कि it is made up of kernel, ये भी पता होना चाहिए आपको। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है which of the following is a single user operating system, यानी कि इनमें से कौन सा जो है जो सिंगल यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो क्या वो विंडोज़ है या मैक है या एम एस डोस है या इनमें से कोई नहीं। I hope कि आपने इसको अटेम्प्ट कर लिया होगा। इसको आंसर देखते हैं, इसका आंसर है एम एस डोस।
सो एम एस डोस जो है हमारा वो सिंगल यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम है, मतलब नाम से ही पता चल रहा है कि एम एस डोस को सिर्फ एक ही यूज़र एक्सेस कर सकता है एट अ वन टाइम। कि अभी मैं अगर एम एस डोस चला रहा हूँ तो सिर्फ मैं ही यूज़ कर पाऊँगा और कोई नहीं कर पाएगा। बाकी नहीं तो और जो हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम है वो मल्टी प्रोग्रामिंग भी कर लेते हैं और मल्टी यूज़र भी उसके मल्टी टास्किंग कर सकते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब which of the following Windows does not have a start button. तो ये तो आप बहुत ईजी क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए कि स्टार्ट बटन कौन सा होता है जो आपको जब भी आप अपने पीसी को ऑन करते हैं तो अगर आप लेफ्ट बॉटम साइड पे जाएंगे तो वहाँ पे आपको स्टार्ट बटन मिलता है। तो इनमें से विंडोज़ का कौन सा वो वर्जन है जिसमें आपको स्टार्ट बटन नहीं मिलता? तो I hope आपने अटैम्प्ट कर लिया होगा इसको। तो इसके आंसर की तरफ चलते हैं। तो विंडोज़ एट, विंडोज़ एट में जो है आपको स्टार्ट बटन नहीं मिलता है। विंडोज़ एट अगर आपने अपने पीसी में यूज़ की होगी तो आपको वहाँ पे स्टार्ट बटन नहीं मिलेगा, लेकिन जो इसका अपग्रेडेड वर्जन था विंडोज़ एट पॉइंट वन उसमें आपको स्टार्ट बटन मिलता है। तो ये भी आप याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है M S Windows operating system को कब प्रपोज किया गया, यानी कि M S Windows operating system कब आया? तो ये पूछा जा रहा है आपसे, या नाइनटीन नाइन्टी फोर में आया, नाइनटीन नाइन्टी में आया, नाइनटीन नाइन्टी टू में आया, नाइनटीन एट्टी फाइव में आया। तो ये तो बहुत ही जनरल क्वेश्चन है, बहुत से एग्ज़ाम में पूछा जा चुका है। तो इसका आंसर देख लेते हैं। तो इसका आंसर है नाइनटीन एट्टी फाइव। तो एम एस ऑपरेटिंग सिस्टम जो है पहली बार नाइनटीन एटीन, नाइनटीन एट्टी फाइव में इंट्रोड्यूस किया गया था। तो चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ, लास्ट बट not least. तो कंप्यूटर में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर कोई चीज़ है तो वो है फुल फॉर्म्स या एब्रीवेशंस। तो यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है कि I D L, इसकी फुल फॉर्म क्या है या एब्रीवेशन या फुल नेम क्या है I D L का। तो आपके पास तीन ऑप्शन है और एक है नन ऑफ these. पहला ऑप्शन है इंटरफेस डेफिनेशन लैंग्वेज, सेकंड है interface direct language and third है interface data library. I hope आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। तो इसके आंसर की तरफ चलते हैं। तो इसका आंसर है इंटरफेस डेफिनेशन लैंग्वेज। तो I D L जो है वो इंटरफेस डेफिनेशन लैंग्वेज होता है and it is used to establish communication between clients and server in remote procedure call. तो ये I D L जो है इसका यूज़ क्या है कि ये कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन का काम करता है क्लाइंट और सर्वर के बीच में जब रिमोट प्रोसीजर कॉल में।
तो ये थे हमारे आज के टेन क्वेश्चन और ये लास्ट क्वेश्चन जो है आपके लिए है, आपको इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में देना है। तो ये क्वेश्चन है which of the following is not an application software. बहुत ईजी क्वेश्चन है, तो आपको इसका जवाब जो है वो कमेंट बॉक्स में नीचे आपको देना है और जिसका सही जवाब होगा <clears throat> इसका सही जवाब जो है मैं कुछ देर बाद पिंड कमेंट में दे दूंगा और कल जो वीडियो आएगी उसमें भी आपको, नेक्स्ट वीडियो जो भी आएगी उसमें आपको मिल जाएगा। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।